हेलो फ्रेंड,
चटपटा खाने के शौकीन हैं तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अमेजिंग सा दिखने वाला ये खाने में भी उतना ही टेस्टी है, झटपट बनने वाला चिली पीपी चीज़ पकोड़ा।
आप कभी भी बना के खाएँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लेंगे बॉयल पोटैटो। आलू को अच्छे से बॉयल करके हम उसे छील लेंगे। उसके बाद उसे कद्दूकस की मदद से हम अच्छे से घिस लेंगे।
अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। चटपटा खाना हो और मसाले ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मोस्ट इम्पॉर्टेंट नमक, मिक्स मसाला जो होममेड है, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर,
सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम एक चीज़ क्यूब लेंगे, उसको भी अच्छे से इसके ऊपर से घिस के मिक्स कर लेंगे। इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे फ्रिज में। नेक्स्ट स्टेप हमारा पनीर है। पनीर को भी हम कद्दूकस से घिस लेंगे। चाहे तो आप हाथों की मदद से भी इसको क्रश कर सकते हैं। इसमें भी हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसाले के बिना तो ज़िंदगी अधूरी होती है। ज़िंदगी में मसाला ना हो तो कुछ भी नहीं। तो सबसे पहले हम मिलाएंगे इसमें पिज़्ज़ा ऑर्गेनो, चिली फ्लेक्स,
नमक, साबुत धनिया और धनिया की पत्ती,
थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और रख देंगे। सेकेंड स्टेप है हमारा बेसन। बेसन दो कटोरी लेंगे। अब इसमें भी हम मसाले ही ऐड करेंगे। अजवाइन, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पत्ती, ये सब आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से चलाते हुए एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही चलाते हुए अच्छे से दो मिनट के लिए इसे रख देंगे।
थर्ड स्टेप है हमारा रेड चिली। इसकी जगह आप ग्रीन भी ले सकते हैं, जो कि मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती है। इसे बीज से कट लगा के सारे बीज बाहर निकाल देंगे। आप इसको इससे भी यूज़ कर सकते हैं।
पनीर से चिली की फिलिंग करेंगे, इसको अच्छे से भर देंगे। उसके बाद इसको दबा के इसको पूरा देखिए इस तरीके से बंद कर देना है।
अब जो हमारा फर्स्ट स्टेप था आलू का डो, उसको लेंगे और चिली को उससे कवर कर देंगे। अच्छी तरीके से घुमाते हुए, कहीं से भी खुलना नहीं चाहिए। अब बना बना के ऐसे ही रख देंगे। फिर हम क्या करेंगे, उसे बेसन में डालेंगे और पूरा घुमाएंगे। घुमाते हुए इसको अच्छे से, ये बेसन हमारा लग जाना चाहिए। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए किस तरीके से बहुत ही अच्छे फ्राई हो गए हैं। आप खाइए, अपने रिश्तेदारों को खिलाइए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको रेसिपी कैसे लगी। चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। अल्लाह।